पीवा से इस वक्त की बड़ी खबर करुकर रहे हैं मस्दूर पर अमले के बाद बवाल मच गया है एक बड़ी खबर निजी मेडिकल स्टोर गार्ड से मस्दूरों का जगड़ा विवाद हुआ था समझाईश देने पुलिस कर्मी पहुचे उनके साथ भी मारपीट की गई पत्राओ किया गया मामूली सी बात को लेकर पत्राओ हुआ आगजनी हुई धेका चौराहे पर लॉयन ओर्डर की स्थती को सम्हालने में काफी मशक्कत करनी पड़ी है भारी पुलिस बलतैनाथ है तीन टी आई दो अन्य पुलिस कर्मी गंबी रूप से घायल है गुसाय पद्रवियों ने गाड़ी में आग लगा दिये है धेका चौराहे की स्थती फिलाल मियंतरन में बताई जा रही है यह तस्वीन है रीवा की आपको दिखा रहे है मजदूर पर अंबले के बाद बबाल हो गया है हालात समालना पुलिस को मुश्किल पड़ रहा है राजीव हमारे सेयोगे मारे साथ जोगए रीवा से राजीव क्या स्थती वहा है बिल्कुल आपको उताओं कि रीवा के सिविल लाइन थामा चेत्र का पूर्टका मुहले की पूरी गटना है जो कि निजी मेटकल स्थोर के सिकोर्टी गाड का विवाद वहां के जो मजदूर खड़े होते हैं अपने काम पर जाने के लिए उनसे कुछ विवाद हुआ और विवाद इतना बड़ा नहीं था मामूली का विवाद था लेकिन उसकी बज़ा से मजदूर और वहां से जो इस्थानी लोग जो थे पद्रवी कुछ लोग थे उनके द्वारा इस तरह की गतना को अंजाम दिय गया और पहले तो नार्माल सिती थी लेकिन अचानक से इतना उग्रू रूप ले लिए कि पास को तमालने के लिए पुलिस बल वहां पे पहले पहुचा थाना सम्मंदित थाना का और उसके बाद जब ऐसा लगा कि कंट्रोल में नहीं हो गया तो भारी पुलिस बल यहां से मगाया गया बुरे सहरकार और फिर जो वहां से उसंदर भी लोग थे तो पुलिस के उपार यहां तकी हमला भी कर दिया जिसमें से तीन ठाना प्रभारी और दो अलग पुलिस कर्मी गंभी रूप से गाया लुए है जिनका उक्चार संजय गांदी अस्पताल में कराया जा पार हैं बिल्कुल अभी फिलहाल काफी लंबे समय मतलब की दो फंटेज की मसकत के बाद आप कंट्रोल में आया है पुलिस का कहना है कि पूरी चीजे कंट्रोल में है और काफी पुलिस बारी मात्षा में यहां पे मवजूद है शुक्रिया आपका आप नजर रखे वापस आपडेटम लेंगे तो इस वक्त की बड़ी खबर तस्वीरों के साथ आप दिखा रहे हैं मजदूरों के साथ स्थानियों के हलके फुल के विवाद ने एक विकराल रूप लिया है पुलिस को समालना मुश्किल पड़ा है कई पुलिस कर्मी पत्राओं में घायल हो गए है फिलहाल हालात कंट्रोल में